राष्ट सरप्रथम की बात लली सुमन के साथ कार्जक्रम में आप सभी राष्टवासियों का हर्दिक स्वागत एंसीडी की ओर से सिविक सेंटर में अंवेटकर जहनती समारों का आईयोजन किया गया दिली की मुख्यमंत्री अर्विन केs जिवाल ने कारेकर में हिस्सा लिया सिएम केs जिवाल ने बाबासाहब भीमराव अंवेटकर को श्रद्धान्जली अर्पित की डॉक्टर जादा एहमियत सिक्षा को दी आज हम बाबा साब अंबेड कर का जन्म दिवस मनाने के लिए कत्रित हुए हैं भारत ने बहुत बड़े-बड़े लोगों को जन्म दिया लेकिन मैं समझता हूं कि बाबा साब अंबेड कर शायद हमारे भारत इतिहास का सबसे बड़ा चमकता स तारा है उनके जीवन को आप जितना पढ़ो उतना लगता है कि यार ये कैसे हो सकता है ऐसा आदमी कैसे हो सकता है जो आदमी एक मामूली से मध्यपरदेश के गाउं में इतनी गरीबी में इतने छुआ छूट से निकल के भारत का लौ मिनिस्टर बनता है और दुनिया का से बहतरीन समविधान लिखता है ये सफर कोई आदमी कैसे तै कर सकता है और उनके जीवन के संघर्ष को मैं जितना जितनी बार पढ़ता हूं उतना मुझे यकीन नहीं होता कि ऐसा व्यक्ति भी कभी इस देश के अंदर पैदा हुआ था और उसने इतना कुछ हासिल किया औ आज के जमाने में तो इंटरनेट है आप अभी गूगल मारोगे तो आपको पता चल जागा कि कोई कॉलंबिया इनुवस्टी भी है वो कॉलंबिया इनुवस्टी पहुच गए पढ़ने के लिए वहां से उन्होंने पी एचडी करी और फिर उन्होंने सो पंदरा में वो ल सलते हैं वहां से वो वकालत करके आए ऐसे ही थोड़ी दुनिया उनके दिवानी हो रही है है कि नहीं है उस वक्ति ने हमारे देश का समविधान लिखा बहुत ही खुबसूरत समविधान लिखा उसमें सारी चीज़ें उन्होंने डाली सबसे जादा तवज्यू उन्होंने शिक्षा को दी बार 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 उनकी जितनी भी टीचिंग्स हैं उनकी जितनी भी राइटिंग्स हैं उनको जितनी बार आप पढ़ो हर जगे वो यही एक संदेश देते हैं कि अगर हमें अपने समाज को आगे बढ़ाना है अगर हमें अपनी गरीबी दूर करनी है चीज मैंने भी महसूस करिये कि शिक्षा किसी भी परिवार को पूरी तरह से बदलने के लिए कितना बड़ा रोल अदा करती है राजनीती में आने के पहले मैं इंजियो चलाया करता था सुंदर नगरी की जुगियों के अंदर हम लोग काम किया करते थे मैं और मनी से सूदिया जी वहां आम देखते थे सरकारी स्कूलों का इतना जादा बुरा हाल होता था एक गरीब आदमी अपने बच्चे को भेजता था साल दो साल भेजने के बाद देखता था और पढ़ाई लिखा यह तो कुछ है नहीं टाइंग बर्बाद कर रहा उसको कहता था धंदे में लग जा कभी चाही के दुकान पे लग जा कभी कहीं लग जा कभी कहीं लग जा कोई इदर उदर धंदे पे लगा देते थे अपने बच्चों को लेकिन अब शिक्षा की पूरा का पूरा दिली सरकार के स्कूलों में शिक्षा का स्तर सुधरा है तो आज इस मंच के जरिये में आप सब लोगों का सभी MCD के करमचारियों का और दिल्ली के दो करोड़ों का हवान करता हूँ कि आपने यही जिम्मेदारी हमें दिया हूँ सब मिलके सौरव भारदवाजी ने मुझे प्रस्ताव भेजा है कि हमें साल में एक Model RWA Award स्थापित करना चाहिए जो RWA इच्छा काम कर रही है सारी RWA इसके बीच में Competition कराया जाए और एक Model RWA एक Best Park का Award होना चाहिए जो Park सबसे अच्छा जो Maintain सबसे अच्छा वो उसका Park का Award Best सफाई करमचारी का Award हर वाड में अलग अलग वाड में हर वाड में एक Best सफाई करमचारी एक Best Sanitary Inspector और एक Best ASI का Award होना चाहिए इस तरह के कई सारे Awards Institute किये जाएंगे आज मुझे बहुत खुशी है मेरा पहला आज विजिट है Civic Center में आज आप सब लोगों के बीच में आके मुझे बहुत खुशी हो रही है अब आना जाना लगा रहा करेगा Thank you so much राश्तर पर्थम की बात लली सुमन के साथ कार्श करम में हम आप से आज यहीं विजा लेते हैं अनखावरों के लिए आप बने रहें राश्तर पर्थम बंदे मातरम जाग उठा है बारत